कुछ ने कभी इसके बारे में कुछ नहीं बताया आपने भी कभी इसका जिक्र नहीं किया सुबह से सोच रहे हूं कुछ तो गड़बढ है आप समझाया इसके एक्सरा खर्च को लेकर मैं परिशान न हो जाओ इसलिए आप लोगों ने चुपाया ना? बाबा, मैं मुठी कसके रखती हूं ताकि बेकार में पैसे खर्चना हूं लेकिन एक जरुदमन बच्ची के मदद ना कर पाऊं इतनी भी बेगेरत नहीं हूं मैं पिटा, आराम से खाओ ये ले, अरे चिओ कितने जल्दी खा रही है मैंने तुझे कितनी बार समझा है, इसे बत्तीस बार चबारना होता है हूं? अराम से खाओ बत्तीस बार निवारे का चबारना चाहिए आई भी यही बोलती थी अब आई नहीं रही, मुझे अपना हातों से खिलाने के जिए मैं हुना, मैं किलाओ बञार यही जोगा है इसके लिए है जी बबाब, तरही कहा रहा है, अब लगता है तरफुर्ष्टी को जा रहे है, अब लगता है तरफुर्ष्टी को जा रहे है जक्कास तखाना, मजा आगया, फोटोबाइ खुज दाला यह लो बेटा, कपड़े बदलो, हाँ? यह मेरी कपड़े, इस क्रिमिनल को मेरी कपड़े मत दो सही, एसा नहीं करते है सचो, महमान है ना कुछ दिनों के लिए आई है और मैंने क्या बुला था? शेरिंग पिस कैप, ओके? तो यह है वो तूफानी लड़की आज जी, देखो न, बाबा इस लड़की को घर पर अटागर लेकर आया और मेरी सारी चीजे और कप्रे दे रहे इसे बेला, का एगा? क्या कह रही है जई? सही अरे, डाड़ो मत न, बच्ची तो है बच्चे इतने आसानी से अपनी चीजे दुसरों को नहीं देते कौन है कौन ये, जरूरतमन बिखारी मैं आपसे भीख मांगी? नहीं न, तुम्हें भिखारी कैसे? गुड़का की? कौन ही ये कड़ू आज जी? इसमें हसने वाली कौन सी बात है? क्यों? इसके माबापने इसे कुछ सीखाया नहीं? द्यान से ओड़ा भई भई तो माबाप पे नहीं जाने का आर्या, बड़ों से ऐसे बात नहीं करते अपने परिवार का खर्चा तो ठीक से उठानी पाते उपर से इसे लेकर आया हो अपनों की चीजे अंजानों में बाट रहे हो अंकुष? कौन है कौन ये लड़की? बिटा आर्या, बार जागे खेलो जाए, तो अंदर जाए बच्चों के सामने कैसे बात की जाती ये मुझे आपको सिखाने की जरुवत नहीं पढ़नी चाहिए वो बच्ची मेरे इंफॉर्मर की बेटी है मर गए तोनों इसके माँ बाप मेरे काम की कारण इसलिए मेरी जिम्मेदरी हुई नहीं इसलिए यहां ले आया और बच्च्पन से बाबा से एक सीख मिलिया है मुझे कि अपनी चीजों को औरों के साथ बाटना चाहिए उसे दिल बड़ा होता है जई को भी ये सीखना चाहिए कम से कम इस घर की तो यही रीत है वो लड़की और अंकुष का क्या रिष्टा है बस आई को यही तो पता लगाना था पता नहीं कहा रही गई सत्या हाँ आई गरीबों के लिए अंकुष ने धरमशाला खुलके रखी है बोल रहा है किसी इंफॉर्मर की बेटी है अब वो उसी के कारण उस लड़की के माबाप मर गए तो वो लड़की को उठा के यहां लेकर आए समझ में नहीं आ रहा है बो यहां क्यों लेकर आए एक बच्ची को कोई ऐसे ही घर लाता है क्या दाल में कुछ तो काला है कस्तूरी एक बेला भी ना वेडिया वेडि एकदम अंकुष की सारी मनमानी चलाती रहती अरे चार लोग क्या कम पढ़ गए थे यहां गए पांच वे साइब मुझे आपसे दो मिनट बात करनी है साइब लुका साइब अंधर चलिये ना का मेरे सामने बात नहीं हो सकती सा मुझे प्लीच साहिव एक पर मेरी बात तो सुन लो बोल एक बड़ की बोड़िंग स्कूल में थी ना वो तो कित्ता बड़ा बोड़िंग स्कूल है तो? साहिव आप ही सोचिये एक मामुली से इन्फॉर्मर की बेटी इतने बड़े वोर्डिंग स्कूल में दाखिला कैसे लेगी? वो भी एक मामुली से पुलिस के इंफॉर्मर की बेटी? साहिब, दाल में जरूर कुछ काला है. आप वो प्रिंसिपल को एक फोन कीजिए. और फिर देखिये क्या पता लगता है? क्योंकि दाखिला कराते समय, वो सारी इंफॉर्मेशन तो जाती है, ना? तेरे परिंगे जेसे, तेरा दिमाग भी थी रखता है. ठीके, लगा तो पून. ओ, नमस्कार. सत्या राज्या वाड़कर. सत्या साहिब, I'm extremely sorry. स्कूल में जो कुछ हुआ वो. नहीं, वो, रहने दो बात को. कोई ठीक है. एक काम था आप से, उस बच्ची के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए थी. उसके पारे में जादा नहीं पता है, सर. इंस्पेक्टर अंकुष लाये थे उस बच्ची को, एड्मिशन के लिए. और बिना कुछ इंफॉर्मेशन के आपने उसको एड्मिशन दे दिया. पुलिस वाले अगर खुद लेकर आएंगे तो हम क्या पूछताच करेंगे? आप तो जानते ही हैंना, सर. आप माबाप का कुछ नाम पता? अनाद बच्ची है कहा था. कुछ प्रॉब्लम है के सर? नहीं, ठीक है. थेंक्यू. वन मिनिट सर. एक अजीब बात जरूर हुई थी. वो लड़की बहुत शैतान थी. जब मैं अंकुछ जी से उस लड़की के शिकायत कर रही थी, यह रियली गॉट अंग्री. वो बोलने लगे आप मेरी बच्ची के बारे में ऐसे कैसे बोल सकती हैं. अंकुछ की बच्ची? जी सर. मतलब गुस्य में अगर निकल काया हो तो पता नहीं. लेकिन वो उस लड़की को लेके काफी प्सेसिव और उवर्प्रोटेक्टिव थे. शी मेंट सम्थिंग तु हम. ठीक है. एक रिक्वेस्ट है आप इस बारे में किसी को कुछ बोलिये मत. और मैं भी इसके बारे में पूछ रहा था. यह भी आपको किसी को बताने की जुरूरत में है. नहीं पता चलेगा, सर. आप चिंता मत कीजी. ओके. थैंक्यू. नमस्का. उपरवाला जब भी देता है, छपर फाड के देता है. हमेशा उसोलों और आदर्श पे चलने वाला नेरा छोटा. कहीं और बासुरी बजा के आया है. उम्हू. उमीद नहीं थी उससे के वो कुछ ऐसा करेगा. ना जायर साउलाद. अंकुष राज्य वड़कर. उजा विशय सम्रला. अलिनेमी साहेब. यह बॉम हलके में नहीं पूटना चाहिए. जोर का जटका जोर से ही लगना चाहिए. यह तो ब्रेकिंग न्यूज है. प्राइम टाइम पे ही चलनी चाहिए. सोचो. इमानदार इंस्पेक्टर अंकुष की इज़त का जनाजा जब भरे बाजार में निकलेगा, तो कितना मज़ा आएगा? यह तो कितना में चाहिए, साहिए. मौके पे चौका मारना कस्तूरी को बरबबर आता है. जंगल में जब आग लगानी पो, तो आग चारो तरफ से धीरे धीरे लगानी चाहिए. ताकि कोई चाह के भी वो आग बुझा नसके. ताकि कोई प्राइब लगानी चाहिए. मेरे सीने से बहुत बड़ा बोश हलका हो गया, ऐसे लग रहा है. अंकुष, आप भूल जाते हो ना? हम अलग नहीं है. एक ही टीम है. अब जई की चिंता मत कीजे. मैं उसे संभाल लूँगी. आर्या पराई है. पर प्यारी है. और हमारे पास जो जितना है ना, उसी में उसका गुसारा भी हो जाएगा. हम? पराई नहीं है वो बेला. कैसे संजाओं तो मैं? अचानक से तेरा दिमाग एकदम रॉकेट की तरह उड़ने लगा. और फिर वो छोटी परी जो थी ना, ननी सी. उसको खाने के लिए उस चुडैलने ऐसे मूँ खुलो. अर्सल! फिर क्या? वो नननी परी के पास वो रॉकेट था ना, जो उमने दिया था? तो वो रॉकेट रॉसन नहीं पहने उस चुडैल की मुउमें डाल ज guidance. फिर क्या हूआ? फिर तो भाईया, जो चुडैल उडी है रॉकेट के साथ कुडीया, उसके चाद ना, पूरी चुडैल के ऑज़ने टुड़ने عाउट हो गये चुडैले सिर्फ आपके लिए नहीं, मेरे लिए भी वनवास था, साहिब। उसका बदला तो इस अंकुष से लेकर रहोंगी। इसकी जिंदगी में छोटा सा अर्डी-एक्स ऐसा धमाका करेगा है कि इसकी पूरी जिंदगी तहस-नहस कर देगा। विचारा, अकेला खड़ा रहकर अपनी जिंदगी के टुकड़े बतोरते बतोरते बस इसी बात को कोसेगा कि क्यू पंगा लिया। क्यू पंगा लिया उसने मेरे साहिब से। फिर जो है ना वो जो नन्नी परिदी उसके बास और भी बहुत सारे रोकेट हैं तो बाकी की सारी चुडल भी भाग गई वहां से। हाहाहा इस कर में दे विंकिलर के रहेगी या कोगे या फिर मैं लोग दोगे शिरुना टंकी जाही जाही सिद्नी करते मिटा जाही नहीं खोलोंगी नहीं खोलोंगी दर्वाजा जब तक यह क्रिमिनल मेरे खर मे रहएगी अझा टर्वास भूंगी इतम्हारना टक जही जाही प्लीज दर्वासा कोलो झही जही उससने ब अश्ल कुछ नहिंसे कुछ नही गा ए एक मिल एक मिल रूजोए लिएे नाया बीज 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 एक मिल रोकर फिर से रोने का सूर पकड़ती है नाया। जाही। और तो कहां चली गैटी? मैरे तुझे किना उन्ट मुझे काहां चली गैटी तो कि मुझे जली के तिया रहा है। इसने अपनी आई को डुलाया, अब तो गईगे, लट्टू हरना खेल खता इसको तो सबक सिखाना ही पड़ेगा अरे, देखो बपा, कैसे नाठब कर रही है अकुछ प्लीज कुछ करो, मेरा दिर बहुत घबरा रहा है, प्लीज, प्लीज अटो, अटो, मैं दरवाज़ों तूर देता हूं, अरे, अईसी पैसी बात करे रहा है, तूर देता हूं नोगा इस दोरो के राजपाट लही रही है वो वावनका देव तिला एक पुरिस उपीसरोकर भी, चाहिय और नाठ्य का फर्क नहीं समझता तुझे वह बीटी है तब तो जादा शीक होना चाहिए तुझे साही साही प्लीज खोलो तू सत्या राज्य वड़कर का बेटा है तो लाइप में इसे डिफेंस में ने रहने का फुले इसा अटेक में और इसा ख्याप करके देने का अरी ये छोटा सा नन्हा सा रूई का गोला ये क्या जानेगा अडिफेंस और अटेक है खुन में ही मिलावट है माफ कर देना इसे अरे आवड़ा भाई रुकिये जरा खुन की मिलावट कहां है सब निकल कर सामने आने वाला है आपकी किसमत में शायद नाजायस पोतब होती ही लिखे है क्या है ये देर सवेर असली खुन्ज होता है न वो उठके बोलता है थिपता है थोड़े टाइम लेकिन फिर उसके बाद सर पे चड़के बोलता है और अगर चीपारेता है तो फिर उसको ढून के भार निकालना पड़ता है कस्तोरी काय में अन्टेश क्या हुआ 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 है क्या है तो अएज सॉप प्योब सॉप सॉप हुआ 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 दिया पुकित दन लें सुपकित दूइए पुकित दून लें बाल को वील में दाला दो सॉपको राग या कव में असा ही करते है नोने के नोटन की कर रही थी वो भी गंदी वाली छेरे पे एक भी आसे नी है तो सुनवर सेरे ज़्यादा देखते हैं एसे एक दिंग कौन करते है पैसा मस्ट लाटक करती है ना कि मिरी यही तेरी आई बापा तेरे पास है तो उनकी बाद माना कर मैंने मेरी आई की बाद नहीं मानी तो मेरी आई मुझे गुस्ताओ के बपा की साथ चलिगे एक बार वापा साजाए तो कभी उसके बाद नहीं टालूं मुझे मैं सिखा चिप कर लिकाई की मेरा मज़ा गुडारती है रोक तू जई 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 बेव मुझे सिखाई की तू सत्या ज़रा जा के आंकुछ से पूछ तो ओ इन्फोर्मर की बेटी को घर पे लाने की क्या ज़रूरत थी कहीं और बंदोबस्त नहीं हो सकता था क्या बार जाके खेल पता तो चले क्या माजरा है बाव इन पेपर पे साइन चाहिए थे सत्या अरे बाबा मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ क्या हो रहा है सबजी बना रही हूँ क्या चुपा रही हो तुम छूट मत बोलना टीचर हूँ मैं बदमास बच्चों के चेहरे भी पढ़ लेती आइसा है आज तक ऐसा हुआ है कि मुझे कुछ पता हो और आपको पता ना चले नहीं ना मौर मी फुदक रही है मतलब कुछ तो खेल खेला जा रहा है जो मुझ से चुपाया जा रहा है ये बन बहाट नहीं लगाना चाहिए था आइ मोर्म हो जोर्म है टाज़ा हो जोर्म है जालगा तोरो मुझे इस नोगे कि आपकोस दो आपका तोरा है इसी वक्त अलगलग कमरों में चाहिए अभी इसी वक्त बिला तुम जाई को लोकर जाओवा बाबा आरे को लोकर जाई आप और एक आवाज दे सुनिये मुझे ये पोबला और उसकी चमची को सबक सिखाना ही पड़ेगा कर दो झाना ही पुम जाँ आरे को लोकर जाओवाजा डाव जाओ़ेगा